JOYESHBHAI JORDAAR Hindi movie समीक्षा। जयेशभाई जोरदार 2022 की भारतीय हिंदी भाषा की कॉमेडी ड्रामा फिल्म है जो Divyang Thakkar द्वारा लिखित और निर्देशित है। Yash Raj Films banner के तहत Maneesh Sharma और Aditya Chopra द्वारा निर्मित इस फिल्म में ranveer singh मुख्य भूमिका में हैं। वह एक पारंपरिक Gujarati sarpanch के बेटे की भूमिका निभाते हैं और समाज में पुरुषों और महिलाओं के बीच समान अधिकारों में विश्वास करते हैं। shalini pandey, boman irani और ratna pathak shah भी अहम भूमिका में हैं। यह फिल्म 13 मई 2022 को रिलीज हुई थी। इसने अच्छा प्रदर्शन नहीं किया और यह एक बड़ी व्यावसायिक विफलता थी जिससे निर्माताओं को भारी नुकसान हुआ। जयेश पटेल, जिन्हें उनकी बेटी प्यार से जयेश भाई जोरदार बुलाती है, एक शिक्षित व्यक्ति हैं जो अपने पिता पृथ्वी भाई, गांव के sarpanch, अपनी मां जशोदा, अपनी गर्भवती पत्नी मुद्रा और अपनी आधुनिक बेटी सिद्धि के साथ काल्पनिक गांव प्रवीणगढ़ में रहते हैं। मुद्रा और जयेश का रिश्ता बहुत ही सतही है। ऐसा लगता है कि वे केवल पुरुष उत्तराधिकारी पैदा करने के लिए एक साथ हैं। बहरहाल, जयेश अपनी पत्नी के प्यार में पागल है और उम्मीद करता है कि एक दिन उसका पहला चुंबन उसके साथ होगा। परिवार को उम्मीद है कि मुद्रा की संतान लड़का होगा ताकि वह परिवार की वंशावली को आगे बढ़ा सके और जयेश के बाद अगला Gujarati sarpanch बन सके। डॉक्टर से नियमित जांच में जयेश को पता चला कि उसकी दूसरी संतान भी लड़की है। फ्लैशबैक में यह पता चलता है कि सिद्धि का जन्म माफ कर दिया गया था क्योंकि वह पहली संतान थी, लेकिन उसके बाद एक पुरुष उत्तराधिकारी को गर्भ धारण करने में सक्षम नहीं होने के कारण मुद्रा को पिछले 9 वर्षों में अपने गर्भ में 6 लड़कियों का गर्भपात कराने के लिए मजबूर होना पड़ा। यदि मुद्रा को एक और बच्चे का गर्भपात कराना पड़ा तो संभव है कि वह दोबारा गर्भवती नहीं हो सकेगी। हालांकि जयेश, जो पुरुषों और महिलाओं दोनों के लिए समान अधिकारों में दृढ़ता से विश्वास करता है, ने अपने परिवार को यह सूचित नहीं करने का फैसला किया कि बच्चा लड़की है, क्योंकि वह चाहता है कि बच्चा पैदा हो। वह मुद्रा और सिद्धि के साथ हरियाणा के एक काल्पनिक गांव लाडोपुर में भागने की योजना बनाता है, जिसकी पूरी आबादी केवल मजबूत पुरुषों से बनी है।
इस गांव के पुरुषों ने सोशल मीडिया पर एक वीडियो पोस्ट कर महिलाओं से अपने शहर में आने की अपील करते हुए कहा कि वे उनके साथ बहुत सम्मान से पेश आएंगे और उन्हें रानियों की तरह प्यार करेंगे। जयेश ने इंटरनेट पर यह वीडियो देखा और फैसला किया कि यह उनके परिवार के लिए सबसे सुरक्षित जगह होगी। जशोदा द्वारा एक दिन एक डॉक्टर के साथ बैठक की व्यवस्था करने के बाद, जो अपेक्षित बच्चे के लिंग का अनुमान लगा सकता है, जयेश को अपनी योजना को क्रियान्वित करने का दबाव महसूस होता है। वह मुद्रा और सिद्धि एक नाटक करते हैं जहां मुद्रा जयेश का अपहरण कर लेती है और उसे जशोधा और पृथ्वी भाई के सामने बंधक बना लेती है। वह कहती है कि वह अपने बच्चे को जन्म देने के लिए जा रही है, उसके पीछे पीछे जाने के लिए नहीं। यह कृत्य घटनाओं की एक श्रृंखला शुरू करता है, कुछ भाग्यशाली और कुछ नहीं, जहां जयेश, उसकी पत्नी और उसके बच्चे को अपने माता-पिता और प्रवीणगढ़ गांव के सभी पुरुषों के चंगुल से भागना पड़ता है। जयेश अपने परिवार को लाडोपुर में स्थानांतरित करने की सख्त कोशिश करता है और अपने अपेक्षित बच्चे को बचाने के लिए कुछ भी करेगा। ऐसा करते समय वह न केवल अपनी पत्नी के अधिकारों के लिए लड़ता है, जो उसके प्यार की भावनाओं का प्रतिदान करना शुरू कर रही है, बल्कि अपने लिंगवादी गांव की अन्य सभी महिलाओं के अधिकारों के लिए भी लड़ता है। रास्ते में उन्हें कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है, जिनमें से एक है जयेश को दोबारा शादी करने के लिए मजबूर किया जाना, लेकिन वे सभी कठिनाइयों का सामना करते हैं। जब अंतः मुद्रा का पानी टूट जाता है और उसे प्रसव पीड़ा होने लगती है, तो जयेश और वह अस्पताल जाते हैं, जिसकी सुरक्षा सिद्धि लाडोपुर के पुरुष और प्रवीणगढ़ की महिलाएं कर रही हैं। अंतः मुद्रा ने जयेश को राहत की सांस लेते हुए एक स्वस्थ बच्ची को जन्म दिया। जैसे ही जयेश प्रतीक्षा कक्ष में जाता है, वह प्रवीणगढ़ की सभी महिलाओं को लाडोपुर में स्थानांतरित होने का इंतजार करते हुए पाता है, क्योंकि वे एक लिंगवादी गांव में रहने से तंग आ चुकी हैं। जयेश ने उन्हें समझाया कि बदलाव में समय लगता है और वह अपने परिवार के साथ प्रवीणगढ़ से भागने के बारे में कही गई हर बात वापस लेता है। उनका कहना है कि हालांकि यह गलत है, लेकिन उन्हें यह समझना चाहिए कि उनके पति वैसे क्यों हैं और उन्हें बदलने की उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए। उनका भाषण बेहद मार्मिक है और न केवल महिलाओं बल्कि प्रवीणगढ़ और लाडोपुर के पुरुषों के दिलों को भी छू जाता है।